हाई गाई वेलकम वेक माई चैनल जी अगोश्वामी फैसन यदि आप हमारे चैनल पर पहली वारा हैं सबसे पहले सब्क्राइब पीजिए फिर लाइक कीजिए फिर कमेंड कीजिए उहां पे चोटा सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरा आने वाला वीडियो का आज है संडे समय हो रहा है छे वजने वाला बजा नहीं है पांच मिनट कम है और मैं थोड़े दिर पहले सो के उठी ती सो के उठी और जो मेरा साम का जो रूटीन होता है उसे निप्टा कर मैं बैठी ही थी चुकि हुआ क्या था ना कि कल मुझे हर घर में संडे थोड़ी स साफसफाई होती है हमारे घर में भी संडे को हम लोग फुल टाइम साफसफाई करते हैं और यूं हुआ था मुझे सोफा की कवर हटानी थी और मैं तो जल्दी बाजी में कर रहे थी तो मेरे जो इस उंगली की जो नेल है वो तूट गई थी तो वेरी सैड मैं थोड़ा सा स दर से निकाल कर वापस से फिर से बढ़ाना तो जैसा कि आप देख सकते हो मैंने दसो उंगलियों का नेल नेल पेंट रिमूव कर लिया है आप देख सकते हो और मैं आप लगों से खुद की एक चीज सेहर करती हूं कि मैं नेल एक्स्टेंशन नहीं कड़ाती हूं मैं किसी परकार का नेल आर्ट अपने हाथ पे पॉलर में जाके नहीं कड़ाती हूं मैं सलून में जाके नहीं कड़ाती हूं तो यह था हमारा खुद का बात कभी भी आज तक मुझे याद नहीं है कि मैं नेल एक्स्टेंशन कभी कराई होंगी और मेरा खुद का आप देख सकते हो म ऐसा नहीं मुझे डार्क बहुत पसंद है जो कि थोड़ा सा बुलू होता है स्काई बुलू होता है स्लेटी ग्रे यह सब टैप का कलर मुझे बहुत पसंद आता है लेकिन थैनिंग वेर पे मैं फिर से रेड यलो लगाती हूं और साबन का ग्रीन और बशंत पंचमी का यलो यह सब लगाने में नहीं बोलती हूं पार्टिकुलर एक कलर के लिए मैं मार्केट तक जाती हूं कि मुझे ग्रीन चाहिए तो चाहिए यलो चाहिए तो चाहिए तो इस टाइप का सवभाव है हमारा मैं आयोजन को बहुत महत देती हूं अपने पूजा पार्थ जैसे वाल जिनका नेल छोटा है उनको बड़ा सौक होता है कि मैं नेल आट करूँ नेल बढ़ा हूं तो जिनका नहीं बढ़ता है जिन बहुत लोगों को ऐसे से करने का आदत होता है बहुत लोगों को हाथ से नेल को खारने का आदत होता है तो उन लोगों के लिए मैं आज एक वीड परेगा और मैं किन समानों के साथ यहां पर बैठी हूं सबसे पहले फेक नेल्स नेल रिमोवर कॉटन फेवी क्विक और एक आप दो नेल कटर ले सकते हैं दूसरा एक छोटा सीजर और एक आप नेल क्रेम यह सब आपके घर में ही होगा और साथ में अपने अपकोड़ी नेल पेंट मैंने पुरा बोकेट ही लेकर बैठी हूं तो इतनी सारी समान के चुरुत पड़ेगी इससे ज्यादा कुछ नहीं लगेगा तो मैं सबसे पहले आपको मैं बता देती हूं एक कॉटन पे दें अनील ब्रीवाघ लगा कर यह जरूरी होता है आप जिस टाइंब पर निल पेंट लगाते हैं जो साफ हो आप एक पर उसे साफ कड़े साथ में आप क्या कीजिये ना जब आपका हाध साफ हो जाता है तो आप हैंड क्रीम जरूर इस्ते मैल कीजिए यह नेल क्रीम हमारे पास नेल क्रीम है यह वाला आप पास यह नहीं होगा तो आप इसे स्वापिन कर सकते हो नाइका से जाकर यह मंगूलिया का है नाइका का इसकी फिग्रेंस बहुत अच्छी है बहुत सॉफ्ट महसूस होता है जब आप कोई भी काम करते हो तो अच्छे डंसे होनी चाहिए उसके बाद मैं अपने अकोर्डिंग क्या करती हूँ ना पहले नेल सेलेक्ट कर लेती हूँ अच्छी इसमें गम भी दिया हुआ है लेकिन मुझे नहीं लगता है कि यह सही होगा इसलिए मैंने प्रवी कोई कर इस्तेमाल करने वाली हूँ इसमें gum already मुझे मिला था आपको मैं दिखा दूँ ये वाला gum मुझे मिला है और ये हमारा fake nails है तो इससे मैं अभी अपने according चून लेती हूँ कि किस nail में कौन सा जाएगा अभी बंद को जीवर्ड इसमें तो नेल पेंट नेल तो हमने लगाया है फेक नेल्स आप देख सकते हो लेकिन मैं इसके पेंट करेंगे पेंट करके दिखाऊंगी ये कैसा लगता है तो अभी ट्रेंट में है ये कलर मैं यही कलर पर पहले भी लगाई थी जो कि अभी फिर आप से बात करते हूं तो गाइस हमने नेल पेंट कर लिया है आप देख सकते हो मैं फेक नेल्स लगाई हूं और ये काफी अच्छा लग रहा है पाटी वेर के लिए सही है दस दिन के लिए सही है पास दिन के लिए सही है और लेकिन जो लोग वर्किंग मुवन है जो जाती है ऑफिस तक तो ठीक है लेकिन फिर भी अगर उनको कॉंब करना है आठा गुनना है तो सायद थोड़ी दिक्कते आती हैं बट मैं तो यह आपको करके दिखाई हूं बस जस्ट अभी मैं एक गर्म पानी में थोड़ा सा सहने टाइप में पानी में मैं हान रुब होंगी तो यह था हमारा फेक नेल्स आर्ट्स और आप लोग भी घर में इसे यूज कर सकते हो किसी पाटी वेर पाटी वगरा में जाने के लिए आप इसे लगा सकते हो अच्छी चीज है और इस यह नेल्स में सबसे खासियत है यह औरड़ी कलर किया हुआ है लेकिन मुझे आप ल जितना कुछ भी आप कर रहे हो फैसन से रिलेटेड मुझे लगता है सब जाइज है तो हम आप सभी कर सकते हैं और आपको यह वीडियो कैसा लगा आप तो जरूर पताईएगा और मेरे चानल को सब्क्राइब जरूर कीजिएगा तो यह था आज का वीडियो तो फिर मिलते ही नेक्स्ट वीडियो में तर्थे के लिए बाटाइगा